हेलो एवरिवन इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे क्लास 6 NCRT साइंस का चैप्र 7 गेटिंग तू नो प्लांट्स इस चैप्टर में बिसिकली हम प्लांट्स के बारे में पढ़ेंगे को आउट सॉड और अब्जर ओपर भार सकते हैं तो आप देखिए कुछ प्लांट्स ब्हुत चोटे हैं कुछ प्लांट्स बहुत बगणि हैं कुछ जो मिट्टी में हैं किसी किसी की leaves हैं कोई-کोई red color के हैं और बहुत है बड़े बड़े तक आपको trees मिल जाएंगे जनके ऊपर red color के flowers लगे होंगे, कुछ होंगे जो बहुत छोटे होंगे और kसी कसी का तो red color के leaves होती हैं कि रिफ लेश्य और पर पर लिष कलर की हो जाती हैं, और कहीं कहीं पर blue color के flower होंगे, कहीं कहीं पर होंगे भी नहीं, तो बहुत सारे variety के plants होते हैं, जो हमारे आसपास हमें दिखते हैं, हमारे घर के आसपास, हमारे school के ground में, रास्ते में, understand the differences between plants of different kind, तो इस chapter में हम, plants के different kind, यह हमारा first topic है, जिसे तीन kind के plant होते हैं, सबसे पहले त parts, तो हम एकदम starting से हमें फता है, कौन-कौन से parts होते हैं, plant के, तो यह तो बहुत simple है, हम यहाँ पर labeling कर देते हैं, जैसे के लिए यह वाला जो part आप उपर देख रहे हैं, यह हमारे flowers हो जाते हैं, right, तो यह वाला हमारे flowers हो जाएंगे, है ना, बहुत simple है यह तो, उसके branch, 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 यह यह तो हमें लेबल भी करते हैं, शुरू सी, तो प्लांट के part तो हम इसी के साथ साथ, plant के part तो हम पता है, अब प्लांट में कहीं तरह के होते हैं, जैसे के लिए herbs, shrubs, और trees, इन तिनों के बार में हम पढ़ेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर activity दे रखी है, आप स्टेम और branches को देख सकते हैं, तो कुछ plants बहुत छोटे होते हैं, कुछ plants आपके size के होते हैं, कुछ plants बहुत लंबे होते हैं आपसे, इस तरह के, तो अब हम देखेंगे कि plants के size पर, और plants के step के वो होते हैं, इनकी step के stem होते हैं, उसके अधार पर हम क्या करेंगे, plants को different kinds पे करेंगे, मतलब, लेबल करेंगे, जैसे के लिए देखिए, herbs, herbs कोन से plants होते हैं, जो बहुत नासुक होते हैं, shrubs, चुकी medium में होते हैं, और trees, जो बहुत ज़दा बड़े होते हैं, trees यानि पेड, अब हम एक one by one kitchen के बारे में deeply बढ़ेंगे, उससे पहले आपको एक table दे प्लांट आप देखिएंगे, गार्डन वगेराज में तो बहुत वीक होता है, थिक, no, थिक नहीं होता, बिल्कुल भी हार्ड भी नहीं होता, no, और base of stem पे, मतलब आप इस तरीके से बता लगा सकते हैं, इस तरीके से या पर mango का tree बहुत टॉल होता है, green होता है, yes होता है, tender होता है, no, बिल्कुल नहीं होता, थिक होता है, और hard होता है, और lemon का tree भी बता सकते हैं, तो इस तरीके से table को आप पूरा कर सकते हैं, बहार जाकर अगर आप देखिएंगे, तो बहुत सारे plant आपको मिल जाएंगे, तो आपको अराम से देखना हैं, जिससे उनकी ठहनिया ना टूटें, क्योंकि बहुत सारे plants होते हैं, जिनकी ठहनिया बहुत जादा weak होती हैं, तो उसी के, we also need to notice from where the plants branches grow in some plants, close to the ground or higher upon the stem, तो यहीं पर आप से यहीं बोला किया है, कि आप देखिए कि plant कि step के होते हैं, कुछ plant होते हैं, जिनकी ठहनिया होती है, ना, टहनिया मतलब मतलब है stem, जो stem होती है, stem, प्लांट की stem यह होती है, यह बीच वाली आप देख रहे हैं, जिस प्लांट की leaves टंगी हुई है, इस बीच वाले लकडी से इपर, तो इसको हम stem बोलते हैं, ठीक है, I hope it is, तो यह तो हमें बताइए, तो जो plant की stem होती है, कहीं-कहीं leaves ना नीचे स यूगना शुरू कर जाती है, और कहीं-कहीं थोड़ा उपर जाकर उखती है leaf, तो वो बता रखा है यहां पर तो हम इसी के basis पर group करेंगे काफी सारे plants को, तो देखें, यहां पर हम देखते हैं, herbs, shrubs, और trees, यह based on these character plants, तीन तरह के हम classify कर सकते हैं, तीन कर्टिकरी में, तो यहां पर हम पता लगाते हैं कि कौन-कौन टैप क्यों होते हैं, आप जल्दी से फटाफट से पता हैं कि हमने पहले की classes में भी पढ़े होए हैं, यह जो है, यह कौन सा है, यह हमारा herb, है ना, यह है shrub, है ना, और यह है tree, मैं आपको बता देती हूँ, शायद आपने पहले बहुत है, यह हो गए हमारे herb, शिरब, शिरब क्या होते हैं, शिरब इन से थोड़े से मतलब इनकी जैसे दिखी यह वाला शिरब है, आप इने देखेंगे तो इनकी जो stem होते हैं, वो दिखती ही नहीं है, क्योंकि इसकी यह रहा stem माने जाए, शिरब की stem यह है, तो stem के एक और शिरब जो होता है, उसकी जो stem होती है, वो थोड़ी से मजबूत होती है, हर्ब से, ठीक है, तो हर्ब की तो बहुत पतली stem होती है, इसकी थोड़ी से मजबूत होती है, हर्ब से, और बात करें, ट्री की तो ट्री तो पूरा पेड़ या जाता है, नीम का पेड़ हो गया आपके बराबर का हो और ये वाला चुट्री होता है वो आपसे बहुत ही लंबा होता है तो ये तेन टैप के हर्ब, श्रब और ट्रीज होते हैं तो प्लांट्स विद ग्रीन और टेंडर स्टेम्स यहां पर हर्ब की डेफिनेशन दे रखी है जो कि यहां से लेकर यहां तक की है, प्लांट्स विद ग्रीन और टेंडर स्टाम आर काल्ड हर्ब, जिनकी ग्रीन कलर की स्टेम्स होती है और बहुत फीक होती है, उनको हम हर्ब्स कहते हैं, जादा हर्ब्स चोटे होते हैं और उनकी ज्यादा टेहनिया नहीं होती है अब कुछ प्लांस होते हैं जिन में स्टेम से ही जो उनकी स्टेम होती हैं अधर से ही पती आनी बहुत शुरू हो जाती है और टहनिया बहुत भर जाती है तो ऐसे प्लांस को हम शिरब कहते हैं और शिरब की जो स्टेम होती है वो हार्ड होती है लेकिन जादा भी हार्ड नही औि अखिख नहीं होती है यह डेफिनेशन होती है शिरब की ऐसे प्लांज को हम एगाते हैं और जिसमें बहुत बड़े हैं और रग membeth रहोती ह कुछ ब्लांज Zuk जो सुर्च छोते हैं वो इतनी ज्यादा हार होती है कि हम उनके अंदर रूट भी बहुत हाड होती है हम उन्हें बिल्कुल भी नियो खाड सकते हैं तो ऐसे को हम ट्रीज कहते हैं ठीक है तो जैसे हमने पिछले फिगर में दे दिया देख लिया यह रहे हर्ब यह रहे श्रब और यह रहे ट्रीज ठीक है आगे हम बढ़ते हैं अब हम क्लासिफाइ कर सकते हैं वही चीज बोली कही है और बहार जा सकते हैं और हर्ब श्रब और ट्रीज को पहचान सकते हैं अब देखें अब ऐसे प्लांट्स अब दो और प्लांट्स के बारे में हम पढ़ेंगे क्रीपर और क्लाइमबर के बारे में तो ऐसे प्लांट जिनक स्टेम वीक हो लेकिन क्या होता है कि उनकी इतनी ज़दा वीक स्टेम होती है कि उनकी टहनिया है वह उपर खड़ी भी नहीं हो पाती है जैसे देखिए चातर हमने प्लांट्स देखे हैं उनकी स्टेम ऐसी होती है और स्टेम के नीचे रूट लगी होती है स्टेम के नीचे ज किसी होते हैं कि वो leaves या कोई भी fruit का भार नहीं समाल पाते हैं और नीचे ही पढ़े रहते हैं ठीक है उनको हम creepers बोलते हैं अब creepers का example हम उपर देख लेते हैं यह रही creepers अब देखिए यह रही इसकी stem और इतनी weak stem है कि देखिए यह उपर ही नहीं खड़े उपारे नीचे ही जमीन पर फैली हुई है इनकी सारी leaves और सारी इनकी stem तो इनको हम creepers बोलते हैं plants with weak stems that cannot stand upright but spread on the ground are called creepers creepers में pumpkin भी आ जाता है और खर्बूजा, कदू, यह सारे creepers के example है और अब ऐसे जो की climbers, climbers, climbers क्लाइम का क्या मताबुत है चड़ना इसी तरह के से climbers यानि जैसे money plant एक example हो गया अब देखो हम ना एक सहारा दे जाते हैं अगर किसी भी प्लाइब को creeper वाले climber प्लांट को अगर हम सहारा दे जाते हैं तो उपर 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 चड़ते जाते हैं यह जैसे money plant हो जाता है money plant पे अगर हम उसे सहारा दे दे तो वो उपर ऐसे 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 चड़ते जाता है और कभी-कभी बहुत ही ज़ता उचाही तक ऐसे चड़ती ही जाता है तो ऐसे प्लांट को हम क्लाइमबर कहते हैं जिन्हें सपोर्ट देने पर वो उपर उपर भड़ते जाते हैं ठीक है हो सकते हैं जए तो कुछ प्लांट प्लांट की प्लांट मेन कही ऐने छोटा हैं आम बदे तो उपकर सकते हैं कई इनlichen चुमल प Şimdi को सबस्क्राबे करीपर्ड़में लिवगारалась तो यह हमने पढ़ा different kind of plant के बारे में अब हम stem की बात करते हैं तो आप stem को closely देख सकते हैं जितने भी आपके आसपस plant हैं उसकी बाद बता सकते हैं कि कैसे कैसे हैं तो यहां पर एक्टिविटी दे रखी है जिससे हम थोड़ा और समझेंगे जैसे के लिए इस एक्टिविटी के लिए आपको एक glass चाहिए पानी चाहिए और blue या फिर red color की ink चाहिए और उसके साथ सथ आपको एक stem चाहिए किसी भी plant की कुछ drops टालनी हैं कुछ अधमिर डालनी है इंक की पानी के इंदर उसके बाद आप stem है आपके पस step टो होगे किसी बही तो मनली जी यह a plant और इसी stem भी आपके पास है तो stem को थोड़ा साइब काट दीजे, नीजे से इतना तक आप नीजे, जब आप stem काट लेंगे उसके बाद आपको stem को कहा पर रखते नहे ए अगलास में. तो दिखें यह आपने माली चे रड़ इंक डाल दी पानी में और उसके बाद इस प्लांट को रख दिया तो आप देखेंगे कि प्लांट की जो स्टेम है और प्लांट की जो पत्तियां है धीरे धीरे कुछ घंटे तक आप अब अब जर्ब करेंगे थोड़े दिनों बात की प्लांट की जो वेन्स हैं प्लांट होता है जो लीफ होती है अब एद स्टेम पानी लेती है और कहां देती है leaves को देती है stem को जो भी मिल रहा होगा वो लेगी और leaves को देगी अब stem को आप क्या दे रहे हैं आप दे रहे हैं red color का पानी तो धीर धीर stem का color भी change होगा और जब वो इन leaves को ये वाला पानी देगी तो leaves का color भी change होते जाएगा red होते जाएगा तो इसलिए हम इस activity से हमें बता चलता है कि stem जो है वो अपवार पानी देती रहती है और stem ही सारी leaves को mineral और उनका खाना पहुचाती है अब क्या process होता है जैसे जो stem है ये रही stem और ये रही उसकी ऊपर लगी हुई leaves और stem की नीचे क्या आती है stem की नीचे जड़े आती है अब क्या होगा जड़े मिट्टी के अंदर होती है तो मिट्टी में जितने भी minerals होंगे वो जड़े लेंगी जड़े stem को देंगी और stem पतियों को देगी तो इस तरीके से पूरा प्रोसेस चलता है अब आप पानी उसे रड़ देंगे तो stem रड़ ही पानी खीचेगी और धीर धीर सब कुछ रड़ होते जाएगा तो वाटर और मिन्रेल्स गो टू लीव और अटेच्ट टू दे स्टेम तो यही चीज़ है लीव अब हम लीव के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि उसमें क्लोरोफिल होता है ना यह हम पिछले की क्लासे में भी बढ़ चुके हैं कि जो लीव होती है जो लीव होती है उनका कलर ग्रीन इसलिए होता है क्योंकि उनके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है अब how are leaves attached to the stem अब stem से stem से जिससे यहाँ पर यह stem है इससे पतियां attached कैसे हैं कैसे attach होती है यह होती है stem अब माल लिजे इस तरीके से पतियां stem पर लगी होती है है ना तो यह वाला जो पार्ट है जिससे leaf attached है stem से इस पार्ट को ये वाला जो पार्ट है जिससे leaf attached है stem से उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं petiol बोलते हैं petiol बोलते हैं ठीक है the part of the leaf by which attached to the stem is called petiol तो petiol ये वाला पार्ट हो गए जिससे leaf और stem attached है ठीक है उसके बाद the bored green part of the leaf is called lamina और अब अगर हम बात करें कि जो green leaf होती है leaf का जो जैसे मान लेजएं यहाँपर headache जो लीफ है ग्रीन ग्रीन एसके वोपर जो लगा वो इसको हम कहते हैं इसको हम कहते हैं इसको हम कहते हैं इसको हम लैमिना कहते हैं यह जो पत्ता होता है एक पत्ते को हम लैमिना भी कह सकते हैं फिर पत्ता जो ग्रीन गलर का होता है इसको हम लैमिना कहते हैं ठीक है तो यह द ओके यह हमने पढ़ लिया के यू एडेंटिफाइड इस पार्ट अब इडेंटिफाइड आप कर सकते हैं वह चीज बाहर बार बुली गई है अगर आपके आसपस प्लांट हैं तो आप अच्छी तरीके से और समझा जाएगा वैसे आपको समझाई रहा होगा यह लैमिना हो यह पैटियोल हो गया जिससे लीफ स्टम से अटच है अब हम लीफ को पता करते हैं उसके इंप्रेशन से अच्छी तरीके से तो यहां पर आपको एक एक अक्टिविटी दे रखी है इस एक्टिविटी में हम क्या देखेंगे आपको एक लीफ चाहिए इसके लिए और एक पेपर चाहिए अपनी कॉपी का आफ वार सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है शीट ले लिए अपने नोट बुक की उसके बाद hold it in place as shown in figure 7.9 इस figure में जैसे आपको तिखा रखा है आपको इस तरीके से paper को पकड़ लेना है उसके बाद आपको क्या करना है hold your pencil tip sideways and rub it on the portion of the paper having the leaf below it तो जैसे आप paper पे leaf रख लीजे उसके बाद ऐसे ऐसे पैंसल से उसे घिसते जाईए जहां पर leaf रखी हुई है did you get an impression with some lines on it are the similar to those on the leaf तो जैसे क्या होता है यहां पर बस इस activity में यही बता रखा है कि आप जब ऐसे ऐसे घिसेंगे ना तो आपको थोड़ा impression सा मिल जाएगा जो कि leaf में भी होता है अब leaf में क्या होता है यह leaf होती है ठीक है यह leaf है और leaf में बीच में एक यह, बीच में एक मिड्रिब बोलते है ठीक है मिड्रिब हो जाती है यह और उसके बाद उसके बाद क्या उसके बाद अब इस बीच के आसपस भी इस तरीके से वेंस बनी होती है आपने नोटिस किया होगा leaf पर इस तरीके की ना तो इनको हम बोलते है वेंस जो मिड्रिब के आसपस इस तरीक में है यह हो कि हमारा में ड्रिब अब इस पूरी चीज को यह जो पूरी चीज है यह क्या है एक पैटर्ण है ना एक तरीके से पैटर्ण ही तो बन रहा है एक बीच में यह है उसके बाद ऐसे ऐसे हो रहा है तो यह लीफ का वेनेशन होता है ठीक है अब वेनेशन यह लीफ का क्या होता है venation होता है अब venation भी two tap के होते हैं एक reticulate venation और एक होता है हमारा parallel venation अब इनके बार में हम पढ़ते हैं अब कुछ पत्तिया पीछे आपको example दे रखा है यह वाला इसको हम अराम से देखते हैं यहाँ पर zoom करके तो इसमें देखिए यहाँ पर आपको दे रखी है एक बार आपको बता रखा है midrib क्या है यह जो बीच में आप पत्तियों के बीच में देखते हैं हो हमारा midrib हो जाता है और यह साइड साइड में आप देखते हैं हमारी veins हो जाती है अब यह सारे leaves का venition कहलाता है leaf के venition भी two type के होते हैं reticulate venition और parallel venition तो अब इस leaf में जो आप इधर देख रहे हैं ये वाली जो leaf है इसमें आपको कैसा venation देखने को मिला है reticulate venation देखने को मिल रहा है कैसे क्योंकि अगर हम देखे हैं तो इसका जो veins है यानि ये वाली जो चीज है वो कैसी है इस तरीकी की है अब कुछ plants जैसे के लिए ये वाला plant इस वाले plant में क्या है सीधी है इसमें सीधी veins है जैसे के लिए ये मैं आपको एक plant ड्रॉकर करकर दिखा रहे हूं अब देखें कई plant होते हैं इसमें सीधी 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 veins होती है कई बार कई plant होते हैं इसे आप अब्ज़र्व कीज़ेगा पत्यों का आपको अब्ज़र्व करने से इसम्पली अब देखें ये जो आपको पत्य देख रही है इस टैप की हो लेटी-लेटी हो तो इनको हम कहेंगे सारी मिद्रेव नहीं रेटिकुलेट वेनेशन ठीक है तो यह रेटिकुलेट वेनेशन है और जब व्यान सीधी-सीधी हो तो इनको हम कहेंगे parallel venation ठीक है तो ये दो टाइप के venation हमारे हो जाते हैं दोनों टाइप के example आपको दे रखें ये हमारा है ये हमारा है reticulate venation और ये है parallel venation तो यही चीज है पिछे हमने पढ़ लिया है ठीक है तो यही चीज है एक होता है reticulate और एक होता है parallel Shall we now find out some of the functions of a leaf अब हम leaf के functions बड़ते हैं यहाँ पर आपको एक activity दे रखी है और इस activity में आपको ये बता रखा है transpiration के बारे में अगर आप activity चाहें तो कर सकते हैं ठीक है तो इसे पढ़कर आप कर सकते हैं वैसे ज़्यदा important नहीं है तो हम transpiration के बारे में हमें इस activity में बता रखा है तो जैसे हमने पिछले पिछले जो हमारे आई थिंग चैप्टर टू में शायद हमने देखा था कि evaporation क्या होता है evaporation क्या होता है जब जैसे हम पानी को गरम करने के लिए रख देते हैं तो उसमें से फिर पानी भाब बनके उड़ता है अब जब वो भाब बनके उड़ता है पानी वाटर वेपर जो पानी भाब बनके जब उड़ता है उस प्रोसस को हम क्या कहते हैं evaporation कहते हैं अब evaporation जहाँ जहाँ पानी है वहाँ वहाँ होगा है ना इसी तरीके से एक transpiration होता है जो कि leaves में होता है leaves क्या करते हैं leaves भी भाब छोड़ती है water come out of leaves अब पतियों में से भी पानी भार आता है भाब की फॉर्म में वो उड़ जाता है पतियों में से पानी भार आकर तो उस प्रोसस को हम transpiration कहते हैं अब transpiration कैसे होता है इस प्रोसस के बारे में हम chapter 14 आगे का जो हमारा chapter 14 दाएगा science का उसमें पढ़ेंगे तो plant काफी सरा पानी जो है वो भाब बना कर फैर्ट देती है तो जैसे देखो stem है और root है root से stem को आ रहा है पानी और stem क्या कर रही है पतियों को पानी भेज रही है अब कुछ पानी तो खाना बनाने के लिए stem पतियां रख लेती है और बाकी का पानी भाप में वो लोग उडा दिती है अब जो भाप में वो उडाती है उसको हम कहते हैं transpiration उस प्रोसस को ठीक है तो यहां पर आपकी definition भी दे गई है water vapors out of leaves in the form of vapor by a process called transpiration ठीक है तो यही बोला गया है इसको हम transpiration कहते है एक्टिविटी 5 यह activity भी आपको दे रखिए इसमें आपको चले इसको हम देख लेते हैं इसके लिए आपको क्या चाहिए वैसे science lab में easy हो जाएगी हमें इसके लिए पत यानि glass ले लिजे test tube यह जो test tube है यह test tube होता है हमारा इसको ले लिजे जो कि आपको आपकी school में science lab जो होगा उसमें मिल जाएगा burner ले लिजे जिसमें हम आग लगा सके ठीक है और burner के साथ हम पानी ले लेंगे और उसके बाद हम iodine solution ले लेंगे ठीक है यह सब हमें लेना है इसके बाद आपके सारी ले लेक यह सब हमने ले लिया उसके बाद हमें क्या करना है रख देना है यहSky 15 गाल देना है टेस्टी जिसके अंदर हमने लीख को रखाए और उसके बाद test tube को baker में रहा इसके चीज अब बन जाएगी उसक वह गुछा हो तो हम पानी से भर देंगे अब जो बेकर है तो फ़र देंगे लिट को तंक भी जबेंगे में theands परपलिश कलर में ठीक है तो क्या होता है कि लीव का इस अक्टिविटी से हमने क्या सीखा हमने इस अक्टिविटी से लीव का जो इस तरीके से होती हैं तो यहां प्याइद आपको एक फोटो भी दिया गया होगा एक्सांपल के तौर पे ये देखिए इस परपलिश कलर की लीफ आपकी हो जाएगी आयोडीन सलुशन भी आपको लास्ट में मिला देना है देखिए अब क्या करना है आपको कहां तक थे हम लोग हमने ग्रीन कलर डाल दिया था ग्रीन कलर निकल गया था जब तक हमें बेकर मे जितना भी हमारे टेस्ट ट्यूम में था वो हमने बेकर में डाल दिया बेकर को हमने क्या किया गरम करने के लिए रख दिया उसके बाद लीफ में से सारा ग्रीन कलर निकल जाएगा उसके बाद हम लीफ को अंदर से निकाल देंगे और उसे पानी से धोकर उसमें हम आयोडी solution मिलाएंगे तो क्या होगा पूर अच्छी तरीके से निकल जाएगा किसका लीव का green color तो यह एक activity है इसमें क्या है कि जब हमने last में iodine solution मिलाया तो क्या हुआ लीव का जो green color था वो निकल गया राइट तो लीव का green color निकल गया और कौन सा color बन गया परपल सा color बन गया लीव का तो हमने क्या observe किया अब यह जो हमने chapter 2 में पढ़ा था उसके साथ आप इसको compare रख कर देखिए अब हमने food आप science का chapter 2 याद कीजिए chapter 2 जो हमने पढ़ा था उसमें इंदर starch present है starch को हम carbohydrate की एक form होती है starch तो क्या होता है हमने पिछले से पिछले chapter 2 में देखा था कि क्या होता है अगर हम खाने पे iodine solution की दो तिन drops डालते हैं उसके बाद अगर घाने का कलर परपल हो जाता है तो इसका मतलब उसमें starch present है तो क्या अब जो पत्ती होती है उसमें भी starch present है क्योंकि हमने क्या देखा हमने पत्ती पे किताल दिया iodine solution और पत्ती का कलर भी कैसा हो गया परपल ही हो गया इन chapter 2 वी सोगा that a slice of raw potato also shows the presence of starch हमने chapter 2 में ये भी देखा था कि हमने आलू पर ये टेस्ट किया था आलू पे हमने क्या दाला था iodine solution और इसके पाल वो परपल कलर का हो गया था तो जो आलू होता है वो अपना starch कहां से लाता है पत्ती से ही लाता है और इस टो का कर रख लेता यह हमने पढ़ा अब जो पतियां होती हैं पतियां क्या करती है पतियां अपना फूर किसमें बनाती है अपना खाना पतियां कैसे बनाते हैं सनलाइट से पानी से और कार्बोन डायोकसाइड से यह हमें पता है सनलाइट से पानी से और कार्बोन डायोकसाइड से इन चीजों स मदद से अपना खाना बनाती है और बदले में oxygen निकालती है तो इस प्रोसेस को हम photosynthesis कहते हैं तो यह हमने पट रखा ये photosynthesis का यह जो प्रोसेस है वो काफी ज़दा important है leaves prepare their food in the presence of sunlight and a green color substance present in them for this they also use water and carbon dioxide the process is called photosynthesis ठीक है the food prepared by leaves ultimately gets stored in the different part of plant तो खाना बना लेती है leaves इसी प्रोसेस से photosynthesis के process we have seen that the stem supplies leaf with water हमने यह देखा कि जो stem है वो roots से पानी लेती है और फिर leaf को दे देती है तो जो leaf है वो अपना पानी का यूज करती है खाना बनाने के लिए और leaf थोड़ा पानी ट्रांस्पिरिशन के process से निकाल भी देती है that is where roots come in अब अब हम पढ़ेंगे roots के बारे में root अब root का मतलब होता है जड़ जैसे इस photo में दिखा रखा है यह plant की जड़ है तो इसको हम root कहते हैं जड़ कहते हैं तो चलिए अब एक activity और देख लेते हैं पहिली और प्हेली ने क्या किया जो भूजो था वो तो जो पानी है वो कहां डाल ते गया leaves की पति उपर मतलब plant की पति उपर और पहिली ने पतियों को थोड़ा हटा कर चड़ों में पानी दिया तो हमने यह तो पड़ी रखा एकि जड़ ही पानी देती हैं पत्तियों को और स्टेम को तो अगर आप जड़ पर पानी नहीं देंगे तो क्या होगा जड़ पानी ले नहीं पाएंगी है ना और पत्तियों तक पानी नहीं पहुचेगा अगर पत्तियों पर ही पानी देते रहेंगे तो तो निकाल देती हैं ट्रांस्पेर तो हमेशा उसकी roots पे देंगे, ठीक है, other plant and plant it in pot pea, water them regularly, तो वही बता रखा है, जो मैंने आपको बता दिया, इसके लिए एक और activity यहां पर दे रखी है, इस activity में जब आप चनर को दो तिन दिन तक पानी में गला कर रखते हैं, तो चनर के उपर से इस तरिके से निकल आते हैं, तो यह भी इसकी जड़ ही होती है, यहां पर यही बता नहीं होंगी न, तो प्लांट सीधा खड़ा नहीं रह पाएगा, जड़ ही तो मिट्टी से पकड बना कर रखती हैं, अच्छी से, इसलिए तो जो प्लांट है, वो पूरा अच्छी तरिके से उपर खड़ा रह पाता है, तो क्या होता है, यहां पर यह बता रखा है कि रू रूट्स पी अलगलग वराइटी की होती है, अब हम इसके बार में पढ़ते हैं, तो पढ़ लेते हैं, एक्टिविटी ज़्यादा इंपोर्टन है नहीं वैसे, फिर भी यहां पर एक और एक्टिविटी आपको दे रखी है, एक्टिविटी 9 भी दे रखी है, तो इस एक् रूट्स की कितनी वराइटी होती हैं, तो यहां से देखते हैं हम रूट्स की कितनी वराइटी होती हैं, यहां पर आप देखेंगे तो यह fibrous root जो है वो हर तरफ value हुई है और सारी की सारी मतलब पूरी value हुई है, value हुई roots को हम fibrous root कहते हैं, अगर हम इधर देखें तो इधर यह tap root है, tap root में क्या होता है, एक main root ऐसे निकलाती है, और इसके side में काफी सारे ऐसे जड़े निकलाती ह ठीक है तो यह जो beach वाली main root निकलती है tap root में से, यह जो beach वाली main root होती है, उसको हम कहते है tap root लेकिन यह tap root, यह होगे tap root beach वाली, अब इसके आस-पास से जो छोटी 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 kokisha रूट निकली है इनको हम कहते है लेटरल रूट्स ठीक है तो एक और बार हम समझते हैं जो टाप रूट होती है वो तो ये बीच वाली होती है और इसके आसपास जो छोटी-छोटी निकली होती है उनको हम कहते हैं लेटरल रूट्स ठीक है तो ये हमने पढ़ लिया और फाइब्रस रूट मे क्या होता है, सारी फैली होती है, नमें कोई में रूट नी होती, अब हम एक और चीज पढ़ लेते हैं, हमने वेनिशन पढ़े थे, रेटिकुलेट वेनिशन और परराल वेनिशन, तो जो परलेल वेनिशन वाले smaller root are called lateral root, यह हमने पढ़ लिया, plant with root as shown in figure 7.7 do not have a main root, all roots seem similar and these are called fibrous root, तो यहाँ पर इस value plant को हम fibrous root कहेंगे, इस वाली plant को हम tap root कहेंगे, तो यह हमने इस वाले paragraph हम पढ़ा, separate the plants you have collected into two groups in group A, अब आप क्या कर सकते हैं, group बना लीजे, group A में आप ऐसे plants को रखे, जिनकी tap root हों, और group B में आप ऐसे plant को रखे हैं, जिनकी fibrous root हों, तो यह आप कर सकते हैं, इसे type की activity है, तो यहाँ पर आप बदा सकते हैं, कि plant का नाम और plant की venation और plant की root का कौन सा तरीका है, मतलब कौन सी root है, यह आप बदा सकते हैं, type of root, we have learned that roots observe water and minerals from the soil and the stems conduct these to leaves another part of the plant, तो हमने देखा क जड़ों से पानी आता है, minerals आते हैं, और stem उने लेती है, और पत्तों तक पहुचाते हैं, तो पत्ते हैं वो prepare करते हैं, food, food कहां पर जाता है, food, stem से, stem से होकर जाता है, और store हो जाता है, पत्तियों में और different part में, plant के, और हम इसी को, आपको पता होगा, कि हम plants को ही खाते हैं काफी plants को हम खाते हैं, जैसे carrot का plant, radish का plant, sweet potato, turnip, tapioca, इन सब को हम खाते हैं, काफी सार प्लांट के part भी हम खाते हैं, ठीक है, तो ये बता रखा है, in the next section, we will study about the structure of a flower, अब इस section में हम flower की structure के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो जैसे आपको यहाँ पर दिखा रखा है, तीन branches of a rose, इन तीनों में से आपको कौन सा plant लग रहा है, तीसरा बला लग रहा है, कि इसमें किया है, flowers भी है, तो flowers एक important role निभाते हैं, प्लांट में, तो काफी सारे color के flower होते हैं, सारे flower colorful होते हैं, आपने देखा होगा, हर तरीकी के flower आपको मिल जाएंगे, activity 10 यहाँ पर दे र रहे होते हैं, जैसे आपने रोज देखा है, कभी खिलते होए, तो रोज के नीचे यह छोटे छोटे ऐसे आपको जो पत्ते देख रहे हैं, यह से अभी खिल रहा है, तो इसके साइड में जो छोटे छोटे पत्ते हैं, इनको हम सेपल्स कहते हैं, और जब पूरा खिल जात कहते हैं जब plant खिल जाता है पूरा तो वह curious support कहते हैं तो आप flower ले सकते हैं उसके?. अध mundungen, खैक को सेहिं सकते हैं उसके बाद आपसे कुछ questions पूचे हैं क्याbuditta के क्षापल से तो क्या संसे सारे जोड़े हैं तो यह तो चुत कर सकते सकते हैं जैसे रोज, रोज के सेपल कितने हैं, पैटल कितने हैं, सारे चोड़े होई हैं या सारे तूटे होई हैं इस तरीके से अब अगर हम सेपल और पेटल्स को हटा दें किसी भी रोज के तो उसके अंदर हमें इस तरीके की चीज़ें मिलती हैं अब इनके बारे में हम पढ़ेंगे केरफुली आपको बढ़ना हैं compare your flower with the illustration and identify the stamens and pistil in your flower look at figure 7.23 carefully it shows different kind of stamens present in different flower can you recognize the two parts of the stamens in your flower तो यहां पर हम पढ़ते हैं इसके बारे में तो जो stamens and pistil है वह आपको कब देखेंगे जब आप एक flower को तोड़ देंगे मतलब एक तरीके से उसके सब पार्ट सटा देंगे तो आपको stamens and pistil देखेंगे तो यहां पर एक flower है इन्होंने दिखा रखा है उसके बाद इसको हम थोड़ा खोल कर देखते हैं तो यह flower है यह flower के petals है और यह flower के पहले निकले होते हैं मानलो यह flower है इसके बीच में इस तरगे की यलो यलो कलर के निकले होते हैं ठीक है यलो कलर के बीच में से इनको हम कहते हैं इनको हम कहते है है स्टेमें इस बीच में निकले होे हैं यह वह सके ओपर गोल गोल भी इस तरह के बணमें इस तरह की यह होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं इनको हम बोलते हैं एंथर्स जालतर यलो कलर के होते हैं तो च्छोटे च्छोटे से जिसे मैं आपको बनाया है यह यह बने होते हैं जिसे यह दिखे यह रहे छोटे च्छोटे तो इनको हम एंथर्स बोलते हैं ठीक है यह हमने पाट इसके बीना फ्लावर नहीं हो पाएगा यह व्यावर का स्टाप में होटा इशी को हम कहते हैं स्काथ हो पींति फॉप स्टिंट ऐस पिचर में आपको दिख रहा होगा क्लियर तो इसको हम पिस्टिल थो हम ने स्टैमस पढ़ा स्टैमस के ऊपर अन्थर लगय ibis लागते हैं अब को स्टेमन के बारे में थोड़ा और पड़ते हैं तो ये एक स्टेमन है ये दूसरा स्टेमन है ये सारे तो इन पूरे को एंथर और फिलामेंट तो अनों को मिला के एक ये बन जाता है पिस्टिल एंथर एंथर ये जो उपर इस तरहे किसे लगे होते हैं एक स्टेमन में ये एंथर उपर वाला यह नीचे वाला यह नीचे वाले को हम फिलामेंट बोलते हैं ठीक है यह जो नीचे वाला है एंथर से नीचे इसको हम फिलामेंट बोलते हैं और दोनों फिलामेंट और एंथर को मिलाकर एक स्टैमन बन जाता है जैसे पूरा एक स्टैमन है यह सारे पूर प्रिस्टिल सबसे अंदर होना इस तरीके के होता है अगर आप प्लांट को पूरा फार देंगे तो आपको पूरा पिस्टिल मिलेगा और अगर आप इसको की शाथे पार देक पाले है तो वो हम बता रखाателей सारे इसिमान को हटाकर आप देखी कर और आपको और प्हु पिस्टिल के भी कई सरे पार्ट्स होते हैं अब याद करने पड़ेंगे इनके बारे में हम डीपली पड़ेंगे 7th E-Earth क्लास में याते हैं अभी के लिए हम इनको क्या करेंगे याद करेंगे तो यह उपर यह पर आप स्ट्रक्चर देख लीज़ें यह एक पिस्टिल है पि या तक बिच में इसको हम overy कहते हैं ठीक हैं तो यह स्टाइल हो गया यहां से यहां से यहां तक स्टाइल हो गया और यह मोटा वाला पार्ट overy हो गया तो यह पिस्टिल के पार्ट होते हैं अब ओव přismo 005300ma किलिए आपको क्या करना है बतारखा है कि एक फिलावर को अशिच में में रियर सकते हैं अब क्या करेंगे बब्ब्ब्ब चांगे को काट डेंगे तो क्या मिले आपको Rose को कैसे भी काट लिए इस इस तरह केसे काटने को हम लॉंगÓ satyutinal cut बोलते हैं और इस तरीके से काटने को हम transverse cut बोलते हैं तो किसी भी तरीके से आप काट लो ovary को काटने के बाद आपको ये दिखेंगे ये ये जो है न ये जो वाइट वाइरी के अंदर ये भरे होते हैं ये white white कलर के एक तरीके से बौन लाइक स्ट्रक्शन का होता है इस तरीके से अब इनको हम कहते है ओवियूल्स और चोटे-छोटे गोले-गोले से है न हम ओवियुल्स कहते हैं। Can we engage the notifications of the óvary कोी चुक्षूटी-घ्ट के मिलेंगी तो आप अपने कौफी में ड्रॉU पूरा स्ट्रक्चर अब आप को पता चल गया होगा कितनी सारी फ्लावर्स होते हैं मतलब कितने पार्ट होते हैं ट्राइट फांड आपको नाम आते हो इतने आप बताईए उको भी फ्लावर आपको तोड़ना नहीं है यह तो आपको बुक में ऐसे दिखा दिया है अगर को ऐसे नहीं तोड़ना ठीक है तो सारे फ्लावर्स में सैपल्स पैटल्स स्टेमन और पिस्टिल होते हैं ठीक है और कुछ फ्लावर्स में आपको पता लगाना कि कुछ फ्लावर्स में सैपल्स या पैटल्स जादा भी होते हैं या एक-एक होते हैं या फिस्टेमन और पि बीच में डिफ्रेंस ही नहीं है तो बोल पताया गया है कि आप ढूड़िये जितना आपको फ्लावर्स मिलेंगे तो आप अची तरह किसे समझेंगे और उन्हें खोल खोल कर देखेंगे तो आपको क्लियर कॉंसेप्ट हो जाएगा तो हमने चैप्टर फिनिश कर दिया है और कोस्ट्रक्शर पता चला फ्लावर का सैपर's petal stem आ पिस्टिल न के बार में पता चला और कभी-कभी ये किसी किसी । प्रेजिंट भी नहीं होताzkria हमने चिर्ट किया लीव इस स्टाम और रूट के बारे के बारे में इस इसके बारे में आपको और जदर डीपली हम higher eben classes